हेलो ब्यूटिफुल सूल्स वेलकम बैक कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूं सभी बहुत अच्छे होंगे और spiritually खुद को ग्रो कर रहे होंगे बहुत कुछ सीख रहे होंगे अपने आपके बारे में जानने की कोशिस कर रहे होंगे और आज रीडिंग लेकर आई हूँ आपके परसन की करेंट एनरजी इस वक्त उनकी करेंट एनरजी आपके लिए क्या है क्या सोच रहे हैं आपको लेकर उनका अगला कदम next action क्या होगा आपके लिए वो यहाँ पर हम सब जानने की कोशिस करेंगे तो यहाँ पर reading मैं pick a card लेकर आई हूँ यहाँ से मैं दो cards select करूँगी और वो दो cards के according फिर हम reading करेंगे आपके परसन की energy जानने के लिए ओके यहाँ पर first card निकल कर आया है three of wands fire energy है Aries, Leo, Sagittarius और action का card है अगला है knight of wands तो यहाँ पर दोनों ही energy fire है और दो cards है इन में से आपको pick करना है कोई एक मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ three of wands and knight of wands और यह वाला card मुझे four of wands के energy भी देता है तो आप इन में से कोई एक select कर लीजिएगा और अगर आप दोनों चाहते हैं तो दोनों भी चुन सकते हैं तो सुरू करते हैं हम card one के साथ group number one check करते हैं कि आपके person की current energy क्या है देखिए camera काफी shake up कर रहा है हेल रहा है it means कि आपके person के energy भी थोड़ी सी आपके लिए craving वाली है ये person आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं आपको बहुत चाहते हैं इनके अंदर मैं एक fire देख रही हूँ एक आग देख रही हूँ कुछ है जो ये आपसे reveal करना चाहते हैं आपसे बताना चाहते हैं लेकिन बता नहीं पा रहे हैं four of cups का card है सम्हाओ आप लोग हो सकता है कि अभी no contact में हैं कुछ आप लोगों की बीच में ऐसा हुआ है जो कहीं न कहीं आपको सोचने पर मजबूर कर रहा है और इस person को भी सोच रहे हैं ये की future में क्या करना है bottom of deck seven of cups इस वक्त इनकी energy थोड़ी सी मुझे confusing लग रही है क्योंकि ये decide नहीं कर पा रहे हैं कि इनको अपनी life में क्या चाहिए five of wants आप लोगों के बीच में कोई chaos हुआ है conflict हुआ है आप दोनों के बीच में किसी वज़े से आप दोनों एक दूसरे से no contact में हैं और कुछ viewers contact में हैं लेकिन काफी कम बाचित हो रही है उनकी three of wants आप लोगों के बीच में जो arguments हुआ है maybe आप दोनों के workplace को लेकर हुआ है maybe किसी और person ने आपकी life में interfere करने की कोशिस की है इस वज़े से हुआ है कुछ ऐसा यहां पर हुआ है कि आप दोनों ही एक दूसरे से argument कर रहे हैं और दोनों ही जैसे कि एक दूसरे की भावनाव को समझना नहीं चा रहे हैं तो इस वक्त उनकी जो energy है वो conflict वाली है sorrow में हैं सोच रहे हैं चीजों के बारे में कि क्या चीजें ऐसे ही जानी थी जिस तरह से relationship में confusion आ रही है जैसे relationship में एक दूसरे के प्रती गलत अफधानाएं आ रही है क्या ये relationship ऐसा ही सोचा था उन्होंने बहुत deep thinking में हैं हलांकि इनके पास एक अफसर है एक opportunity है बस एक कदम की दूरी है ये चाहें तो आपसे apology कर सकते हैं आपको बता सकते हैं कि असल में चीजें क्या हैं कहां पर गड़़ हुई है eight of pentacles इस वक्त ये person पूरी तरह से अपने carrier पर focus कर रहे हैं अपने study पर focus कर रहे हैं वर्क पर focused हैं ten of cups and ten of wands इस person के ऊपर काफी ज़्यादा burden है जिम्मेदारिया है family की हो सकती है workplace की हो सकती है business की हो सकती है exams की हो सकती है study की हो सकती है ये person हर चीज छोड़ के आपके पास आना चाहते हैं यहां पर देखिएगा ये person यहां से चल के आ रही है ये आपकी और move करना चाहते हैं क्योंकि इनको ये एहसास है कि you are the one आपके साथ इनकी happy family है आपके साथ ही अपना future देखते हैं आपके साथ ही अपने बच्चे देखते हैं अपना प्रेम देखते हैं और अपनी life emotionally fulfilled और balanced देखते हैं इनको लगता है कि आपके इतना प्यार ने कोई नहीं कर सकता क्योंकि आप एक नहीं बलकि कई जनमों से एक साथ हैं यहां पर देखिएगा आपको कितने सारे colors देखेंगे यहां पर हर एक colors में कई कई सारे divider हैं बहुत सारे जनम past life आप लोगोंने एक साथ गुजारी हैं एक दूसरे के साथ रहकर bottom of deck है seven of cups यह थोड़े से दूविधा में भी हैं कि क्या मैं जो एक सनल लेने की सोच रहा हूँ यह successful होगा क्या future में हर चीज वैसे चलेगी जैसे हमने सोचा है three of pentacles इनको यह बात एहसास है कि आप इनका साथ दोगी आप हर कदम पर इनके साथ रहोगी ace of cups यह अभी इस वक्त काफी overwhelming feeling के साथ आपको miss कर रहे हैं आपके पास आना चाहते हैं इनके लिए अब समय काटना थोड़ा सा मुस्किल हो रहा है bottom of deck the lovers आग लगी हुई है दोनों तरफ और यह आग ही है जो इनको आपकी ओर लेकर आ रही है इनको यह realize हो चुका है कि you are the one आपके इलावा इनकी जीवन का कोई और उद्देस नहीं होना चाहिए क्योंकि व्यक्ति हर चीज के बिना रह सकता है लेकिन प्यार सच्छा प्यार मुश्किल सी मिलता है उसकी बिना नहीं रह सकता हूँ चलिए देख लेते हैं कि उनका इस वक्त वो सबसे जादा किस चीज पर फोकस्ट है रूम एनिमी एनड चाइल्ड बॉटम अफ डेक वाइफ देखिए ये परसन आपको अपनी वाइफ बनाना चाहते हैं अपनी पत्नी बनाना चाहते हैं और कुछ लोगों के लिए यहां पर ये भी है कि आपसे इंगेजमेंट करना चाहते हैं इस रिस्ते में कमिट्मेंट देना चाहते हैं इस रिस्ते को इस्थाई बनाना चाहते हैं क्योंगि आप दोनों के बीच में थोड़ी बहुत गयँमाय कैमी रहती है इस person को भी यह लगता है कि आप दोनों ही कहीं एक बूसरे से move on ना कर लें यहाँ पर जो card निकल कर आए हैं वो है enemy कोई लोग हैं जो इस रिस्ते को खराब करना चाहते हैं इस रिस्ते को बेगाड़ना चाहते हैं maybe या तो उनके family members हैं या फिर उनका कोई friend है या कोई ऐसा person है जो छुप छुप के आप दोनों को देखता है social media पर और वो कहीं न कहीं black magic आप दोनों पर put करता है या spell आप दोनों पर put करता है या करती है room यह person एक घर का dream देखते हैं आपके साथ इनका सपना है कि यह आपके साथ रहें और इसलिए यह beat up कर走吧 करना चाहते हैं अपने सपनों को साकार करने के लिए यह मैनत करना जाते हैं और एक घर बनाना चाहते हैं जिसमें की आप दोनों सु provinces रह सकें child या तो आप दोनों के बीच में child issues है या तो आप के बच्चे हैं या इस परसन के बच्चे हैं आप में से कोई एक married है और अगर ऐसा नहीं है तो फिर ये परसन आपके साथ अपने बच्चे देखते हैं इनका ये dream है कि आप इनके बच्चों की मदर बने और इन फ्यूचर आप एक हैपी फैमिली स्पेंड करें साथ में चलिए देखते हैं इस परसन का नेक्स्ट एक्षन क्या होगा इस परसन का नेक्स्ट एक्षन क्या होगा रिलेक्स एंड लेट गो अगर देखते हैं दियर फ्रेंड्स लाइफ लेसंस एंड ही लिंग ये रिवर्स में है तो इनको लाइफ लेसंस मिल चुके हैं आपके से अप्रेशन में इन्होंने बहुत सारी लाइफ लेसंस लिये हैं open your heart ये person अपने हाट चक्रा को ओपन कर रहे हैं या फिर यूनिवर्स हेल्प कर रहे हैं इनको हाट चक्रा ओपन करने में fluid इनका next action है flirt का ये आपके साथ रोमांटिक होना चाहते हैं आपके साथ गेट पर जाना चाहते हैं आपको एख हूफर करना चाहते हैं support, यह support चाहते हैं आपका, get to know each other, एक दूसरे को जानने और समझने का time है, यह अगला action इनका यही होगा, कि यह जादा से जादा आपको समझने की कोशिस करेंगे, आपको बहतर तरीके से जानने की कोशिस करेंगे, soulmate, यह आप से marriage करेंगे, then pregnancy, इनका जो next action है, वो है marriage का और उसके बाद pregnancy का, यह है आपके partner की current energy, उमीद करती हूँ कि reading आप से resonate की हो, reading पसंद आई हो, तो वीडियो को like, share, subscribe करिएगा, thank you so much for watching, हेलो, welcome, group number 2, हमारे जिन वीवर्स ने ये वाला कार्ट चुना है, night of wands का fire energy है, आपके partner की, Aries, Leo, Sagittarius, चलिए, चेक तर लेते हैं कि इस person की current energy आपके लिए क्या है, फिर उनका action देखेंगे हम, guide करें universe, thank you, thank you God, thank you angels, thank you so much universe, guide करें, हमारे वीवर्स के, person की current energy क्या है, guide करें universe, हमारे वीवर्स के partner की current energy क्या है, bottom of deck, three of swords, इस दक्ता आपके person, heartache से गुजर रहे हैं, three of swords के energy है, किसी तरह का कोई दोखा, या आप से separation, या आप से argument, या कुछ ऐसा हुआ है, कि काफी sorrow में हैं, इस वक्ति ये रो रहे हैं, दिल तूटा है, लेकिन उसकी आवाज बाहर तक नहीं आ रही है, six of wands, victory है, लेकिन ये situation जल्द ही improve होगी, ten of swords, इस वक्ति ये person काफी ज़्यादा दुख में हैं, तकलीफ में हैं, sorrow में हैं, आप दोनों की बीच में कुछ ऐसा जरूर हुआ है, जो कि इस person को या आपको तकलीफ दे रहा है, या दर्द दे रहा है, ये person हो सकता है कि अपने work को लेकर काफी ज़्यादा sensitive है, इसलिए ये confuse हैं कि इनको किसको चुनना है, आप पर focus करना है, या फिर अपने work पर focus करना है, maybe इनकी busy schedule की वजए से आप इनसे move on कर रही हो, क्योंकि आपने इस relationship में बहुत ज़्यादा work किया है, आपने बहुत ज़्यादा दिया है इस रिस्ते को, और आपको equal give and take नहीं मिला है, इसलिए आप इस relationship से move on करना चाहती हो, क्योंकि आपको न सकता है कि आपकी energy है, या इस person की energy है कि walking away एक दूसरे से करना चाहते हैं, एक दूसरे को समय देना चाहते हैं, थोड़ा सा आपने उपर work करना जाते हैं, the magician, या person काफी ज़्यादा intuitive लग रहे है, मुझे या लग रही है, और इनका एक connection है, universe के साथ, infinite universe से ये बहुत connected रहते हैं, या तो ये person सामन है, empath है, light worker है, healer है, रेकी healer है, कुछ ऐसा ये work करते हैं, जिससे कि ये अपने ख्वाइसों को पूरा कर सकते हैं, इनकी जो desires होती है, वो fulfill होती है, इनकी manifestation, power बहुत strong है, यहाँ पर ये magic create कर रहे हैं, ये magic create कर रहे हैं, अपने life में, हर चीज को balance में लाने की कोसिस कर रहे हैं, I am impressed, आप इनकी नजरों में बहुत beautiful हैं, बहुत nurture हैं, आपके जैसा इनोंने कोई देखा नहीं हैं, और आपके साथ मिलकर इनको लगा है कि, इससे पहले किसी ने उनको समझा नहीं था इस तरीके से, जैसे आप समझ रही हो, एक गाना channel हो रहा है, जरूर सुनिएगा, आपके person की और से आपके लिए है ये, तुम से मिलके, ऐसा लगा तुम से मिलके, अर्मा हुए पूरी दिल के, ए मेरी जानी बहार, चलिए, two of sorts, confusion में हैं क्योंकि लोग इनके कान बहुत बरते हैं, confusion में हैं, इनके आसपास के लोग इनको बहुत समझाते हैं, ये अक्सर सला लेते हैं, अपने करीबियों से, अपने आसपास के लोगों से, जो इनके बड़े भाई बंधू हैं, या इनके friends हैं, या इनके करीबी रिस्तेदार हैं, इनसे ये सला लेते हैं, आपके बारे में ये बातें करते हैं और उनसे एडवाइज मांगते हैं तो वो इनको ऐसी ऐडवाइज देते हैं कि उससे ये इनको चाहिए क्या ये आपको लेकर डाउटफुल हो जाते हैं ये नहीं समझ पाते हैं कि इन्हें किसको चुनना है अपने आपको अपनी जॉब को चुनना है या इनकी soul बहुत craving करती है यह नहीं रह पाते हैं आपके बिना लेकिन फिर भी आपसे जगड़ा करते हैं आपसे argument करते हैं आपके साथ कुछ न कुछ इनकी ऐसी नोग जोंग हो जाती है जिससे कि आप दोनों ही एक दूसरे से cut off कर लेते हैं या कुछ दिनों के लिए ये एक mini separation की तरह से हो जाता है देखते हैं कि उनके thoughts अभी क्या हैं आपके लिए इस वक्त क्या सोच रहे हैं आपको लेकर क्या feel कर रहे हैं क्या feel कर रहे हैं हमारे viewers को लेकर हमारे viewers के partner क्या feel कर रहे हैं group no.2 के partner क्या feel कर रहे हैं ओके चलिए servant disappear scholar merchant faithfulness अपने दिमाग का सुकून और आप दोनों के बीच के रिष्टे को खराब नहीं करना चाते हैं servant यह आपको बहुत दिल से चाते हैं आपको प्यार करते हैं और इस रिष्टे को सवारने के लिए यह अपनी तरफ से हर संभव प्रयास करेंगे यह गिवप नहीं करेंगे इस रिलेसंसिप पर चाये इनको उसके लिए कुछ भी करना पड़े आपने एक मूवी देखी होगी चाची 420 उस मूवी में वो जो केरेक्टर है वो अपनी बेटी के पास रहने के लिए अपनी पत्नी के पास रहने के लिए एक मेड का रूप रखता है एक मेड बनके उनके घर में जाता है और अपनी बच्ची के पास रहता है और अपने वाइफ के पास रहने की कोशिस करत नहीं है की ही को कोई हाँ तुई परसनcopism crash करेंगे कि आपके साथ 2 स्लाइफ मेड हैो सब्सक्राइए को लगता है कि आप अगर नहीं है इनकी जिंदगी में तो इनकी जिंदिगी में Kuisa श्यान नहीं है कोई रौनग नहीं है यह खुद को बहुत ज्यादा दुकी समझते हैं खुद को बहुत ज़्यादा अकेला महसूस करते हैं यह आपके बिना नहीं रह सकते हैं क्यूंकि कहीं न कहीं आपका S kardeş Em इनके साथ आपकी आत्मा जुड़ी हुई है मर्चेंट अगर आप दोनों का लॉंग डिस्टेंस रिलेशन्शिप है तो ये परसन कोशिस कर रहे हैं कि ये आपके पास रह सकें आपके पास वर्क कर सकें देखिए यहाँ पर समंदर है समंदर के किनारे ये व्यक्ती अपना सामान लेकर खड़ा हुआ है ये वेट कर रहा है शिप का कि शिप आए और ये उसमें अपना सारा सामान और जो इन्होंने अर्निंग की है वो लेकर आपके पास पहुँचें श्कॉलर ये व्यक्ती कुछ स्पेसल चाहते हैं ये स्पेसल करना चाहते हैं ये गंबीरता से अपने रिलेशनशिप को आगे मूव करना चाहते हैं ये चाहते हैं कि इनका रिलेशनशिप एक स्टेप आगे बढ़कर आए बॉटम ओफ डेक है यहाँ पर सौरो ये परसन आपके बिना खुस नहीं है इनका नेक्स्ट एक्षन आपके लिए क्या है देख लेते हैं इनका नेक्स्ट एक्षन ग्रुप नंबर टू के लिए क्या है ग्रुप नंबर टू के परसन का नेक्स्ट एक्षन क्या है ओके ग्रुप नंबर टू के परसन का नेक्स्ट एक्षन क्या है ग्रूप नमबर टू के परसन का नेक्स्ट एक्षन क्या है लुक बियोंड इल्यूजन बॉटम अफ डेक आपको इस वक्त 3D के लेवल से उठकर 5D के consciousness से देखना चाहिए रिस्ते को self love ये परसन self love के लिए आप से कह रहे हैं और इनका next action इनके लिए भी self love हो सकता है हो सकता है कि ये खुद को और ज़्यादा importance दें, खुद के उपर work करें deep contemplation ये काफी deeply रिस्ते की गैराई में जाना चाहते हैं रिस्ते को analyze करना चाहते हैं unconditional love इस परसन को आपके साथ unconditional love है attraction इनको आपके प्रती काफी ज़्यादा attraction है ये आपको बहुत attractive देखते हैं आपके प्रती इनके मन में बहुत सारी hot feelings रहती हैं take a break इस समय आपको break लेने के लिए कह रहे हैं थोड़ा सा इनको space चाहिए और थोड़ा सा आपको भी space चाहिए तो dear friends ये है reading आपके परसन की current energy उमीद करती हूँ आपको reading पसंद आई होगी reading पसंद आई तो वीडियो को like, share, subscribe करियेगा thank you so much for watching thank you